Welcome to our channel tech mechanical and electrical. आज मैं स्टार्ट करूंगा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है जो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, जहां से Questions एक दो नंबर का Questions हर एग्जाम में आता है। और आप लोग जानते हैं कि various types of tools and made of which material, ये वाला टॉपिक हम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे एग्जाम में Questions आता है scriber is made up of which material, तो हम लोगों को आंसर देना पड़ता। तो ऐसा हर एग्जाम में दो तीन Questions आता है। तो अगर हम लोगों का कोई भी Tools के बारे में जानना है तो इसका material क्या है अगर याद नहीं रहता तो क्या होता, हम लोग का चार सेमेस्टर होता, चार सेमेस्टर को बुक इधर उधर ढूंढना पड़ता। लेकिन मैं बहुत सारा बुक को कॉम्बिनेशन करके जितना सारा हो सके Tools को मैं कलेक्ट किया हूँ। टोटल 80 का आसपास Tools है और इसका क्या-क्या material है, ये कौन सा material से बनता है, ये मैं कलेक्ट करके एक पीडीएफ बनाया हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। एक वीडियो अगर आप लोग 20 मिनट का कि 40 मिनट का वीडियो जो भी होगा अगर आप लोग देख लोगे तो आप लोगों का 80 का आसपास Tools ऑलमोस्ट 98% Tools कवर हो जाएगा। इधर से Questions आएगा, 2-3 नंबर का Questions हर एग्जाम में आता है, जैसा आएगा भी अगला जो जो एग्जाम होगा। तो आज का वीडियो बिना स्किप करके आप लोग पूरा देखना, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगे, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा कोशिश करके पीडीएफ बनाया हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। अगर लास्ट में वीडियो अच्छा लगे तो like comment share and subscribe करना, ठीक है, क्योंकि मैं ऐसे आप लोगों का सामने बहुत अच्छा अच्छा वीडियो लाने के लिए कोशिश करूंगा, क्योंकि हो जितना हो सके कि एक वीडियो में जितना ज़्यादा पॉइंट हो सके मैं देने का कोशिश करूंगा। जैसे मैं पिछला बार भी करता था वैसे मैं आज भी करूंगा, ठीक है। और अगला बार जो जो वीडियो लाऊंगा वैसे ही करूंगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। तो आज का वीडियो मैं स्टार्ट करता हूँ। तो first name of the tool, tool का नाम क्या है, स्क्राइबर। तो आप लोग जानते हैं स्क्राइबर हम लोग स्क्राइबिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। तो आज का वीडियो में कोई भी मैं डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि ये Tools है, आप लोगों को सब, आप लोगों का Tools के बारे में जो जो Mechanical का है तो आप लोगों को मालूम है क्या क्या टूल है और क्या क्या काम है इस टूल का। तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा कोऑपरेट कर लीजिए, क्योंकि आज अगर 80 का आसपास टूल है, अगर हम पूरा डिस्कस करने जाएंगे तो बहुत देर हो जाएगा। आज यही उद्देश्य है कि जितना हो सके कम टाइम में ये वाला वीडियो, ये वाला नोट्स आप लोगों के पास पहुंचा देना, ठीक है। तो आज बिना एक्सप्लेन करके मैं बताता हूँ। स्क्राइबर, स्क्राइबर का material होता है हाई कार्बन स्टील भी होता है, कभी-कभी क्रोम वेनेडियम स्टील भी होता है, ठीक है। तो दोनों राइट आंसर। तो आप लोग वीडियो देखते देखते ही कॉपी में नोट्स डाउन कर लेना, ठीक है। Chisel, chisel is made up of high carbon steel, क्रोम वेनेडियम स्टील में भी होता है और टूल स्टील में भी कभी-कभी होता है, ठीक है। फाइल, फाइल होता है high carbon steel, high grade cast steel से भी बना होता है। हैक्सो, हैक्सो जो होता है, हैक्सो फ्रेम जो होता है, हैक्सो फ्रेम माइल्ड स्टील से बनता है और हैक्सो का जो ब्लेड होता है हाई कार्बन स्टील व लो कार्बन स्टील से बनता है, ठीक है। हैमर, हैमर बनता है drop forge carbon steel. Ordinary जो जो कैलिपर होता है, जैसे हम लोग का odd leg caliper, inside caliper, outside caliper, वो बनता है किस मेटल से? Mild steel, high carbon steel से, ठीक है। Vernier caliper, vernier caliper is made up of invar steel. Actually main answer होगा इन्वर्स स्टील, ठीक है। तो कभी-कभी ऑप्शन में स्टेनलेस स्टील भी, भी देता है। तो इन्वर्स स्टील क्या होता है? इन्वर्स स्टील इसमें 36% निकेल रहता है, ठीक है। Try square, try square is made up of hardened steel. कभी कभी अलग से भी क्वेश्चन देता है, the stock of try square, मतलब ट्राई स्क्वायर का स्टॉक किस मेटल से बनता है, तो आंसर होगा कास्ट आयरन और कास्ट स्टील, ठीक है। स्पैनर, स्पैनर होता है क्रोमियम वेनेडियम स्टील, ठीक है। स्टील रूल, स्टील रूल होता है स्प्रिंग स्टील और स्टेनलेस स्टील। स्क्राइबर, सॉरी मैं स्क्राइबर को दो बार दे दिया तो स्क्राइबर को स्किप करो। और डिवाइडर, डिवाइडर माइल्ड स्टील से भी बनता है, हाई कार्बन स्टील से भी बनता है, ठीक है। इनसाइड जो स्प्रिंग कैलिपर होता है ना, आउटसाइड स्प्रिंग कैलिपर जो होता है वो स्टेनलेस स्टील से बनता है, और ऑर्डिनरी कैलिपर जब बोलेगा तब माइल्ड स्टील होता है, ठीक है। तो बेंच वाइज, तो बेंच वाइज से जितना क्वेश्चंस हो सके मैं इधर आप लोगों के पास रख दिया हूँ, ठीक है। बेंच वाइज बनता है कास्ट आयरन नहीं तो कास्ट स्टील। जब एक, एक क्वेश्चन में आता है बेंच वाइज किस मेटल से बनता है, तो कास्ट आयरन भी होता है, कास्ट स्टील भी होता है। फिक्स जो बनता है cast iron cast steel, movable जो कास्ट आयरन से, जॉ प्लेट जो होता है हार्ड जॉ जिसको बोलता है वो बनता है कि किस मेटल से, टूल स्टील। तो अगर बेंच वाइज के बारे में पूरा डिटेल्स आप लोगों को जानना है तो मेरा पिछला जो वीडियो था, पिछला वीडियो में मैं बेंच वाइज के बारे में पूरा डिस्कस कर दिया हूँ, तो एक भी क्वेश्चन उधर से छूटेगा नहीं। तो आप लोग प्लीज़ वो वाला वीडियो आप लोग देख लीजिए, वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। Spindle of bench vice mild steel, guide nut जिसको बोलते हैं बॉक्स नट, वो बनता है फॉस्फोरस ब्रोंज, गन मेटल से भी बनता है। हैंडल, जो हैंडल ऑफ बेंच वाइस होता है वो बनता है माइल्ड स्टील। स्प्रिंग जो होता है वो होता है स्प्रिंग स्टील, और जो वॉशर होता है वो भी होता है माइल्ड स्टील, ठीक है। और इसका जो बेंच वाइस का जो नट बोल्ट पिन होता है वो बनता है माइल्ड स्टील से, और बॉक्स नट बनता है फॉस्फोरस ब्रोंज, ठीक है। सॉरी बॉक्स बॉक्स नट को मैं दो बार दे दिया। फॉस्फोरस ब्रॉन्ज और होता है गन मेटल, ठीक है। वाइस क्लैम्प्स बनता है, वाइस क्लैम्प मतलब जो जॉब को प्रोटेक्ट कर, कर जो फिनिश जॉब को प्रोटेक्ट करता है उसको बोलता है वाइस क्लैम्प, ठीक है। तो इसका material हो गया एल्यूमिनियम। टूल मेकर जो वाइस होता है वो बनता है माइल्ड स्टील। पाइप वाइस जो होता है वो उसका material होता है कास्ट स्टील, नहीं तो कास्ट आयरन। लेग वाइस जो होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेग वाइस जो फोर्जिंग शॉप में यूज होता है वो बनता है मेनली माइल्ड स्टील से, कभी कभी फोर्ज स्टील भी, भी देता है। Scraper, scraper high carbon steel से भी बनता है, टूल स्टील से भी बनता है, ठीक है। पंचेस, पंचेस होता है हाई कार्बन स्टील से बनता है, ठीक है। Pipe wrench, pipe wrench cast iron से बनता है। प्लायर्स जो जो होता है बनता है कास्ट आयरन से। जो माइक्रोमीटर होता है, माइक्रोमीटर निकेल क्रोमियम स्टील से बनता है, ठीक है। अगर फ्रेम के बारे में बात करेंगे तो फ्रेम होता है ड्रॉप फोर्ज स्टील, नहीं तो मैलेबल कास्ट आयरन से बनता है, ठीक है। एनविल किस मेटल से बनता है? माइक्रोमीटर के एनविल बनता है टंगस्टन कार्बाइड। अगर ड्रिल का बात करेंगे तो ट्विस्ट ड्रिल होता है high speed steel, centre drill भी होता है हाई स्पीड स्टील से बनता है। टैप्स, और टैप्स के बारे में बात करेंगे, टैप्स बनता है high carbon steel, high speed steel से भी बनता है। कॉम्बिनेशन सेट का अगर बारे में बात करेंगे तो होगा स्टेनलेस स्टील होगा, ठीक है। वर्नियर हाइट गेज का जो बीम होता है वो बनता है इनवर्ट स्टील और स्टेनलेस स्टील से बनता है, ठीक है। और इसका जो बेस होता है, वर्नियर हाइट गेज का जो बेस होता है, बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बनता है एल्यूमिनियम एलॉय से, ठीक है। Vernier bevel protector, vernier bevel protector बनता है इनवर्ट स्टील और स्टेनलेस स्टील से, ठीक है। की, की बनता है माइल्ड स्टील से। रेडियस और जो फिलेट गेज होता है वो बनता है हार्ड एंड और सीट मेटल से बनता है, hard and sheet metal, sorry hard and जो हार्ड होता है वो सीट मेटल से बनता है। फिलर गेज बनता है hard and and tempered sheet blade से बनता है। सेंटर गेज जो होता है वो बनता है spring steel harden and tempered, जो स्प्रिंग स्टील से बनता है, ठीक है। सरफेस प्लेट बनता है ग्रेनाइट और कास्ट आयरन से। मार्किंग ऑफ टेबल बनता है कास्ट आयरन से। अगर एंगल प्लेट के बारे में बात करेंगे, sorry marking of table cast iron से भी बनता है और एक होता है ग्रेनाइट से भी होता है, ग्रेनाइट, ठीक है, ग्रेनाइट। तो आप लोग प्लीज़ ग्रेनाइट को भी नोट कर, कर लीजिए। नेक्स्ट एंगल प्लेट बनता है क्लोजली ग्रेन कास्ट आयरन और बनता है स्टील से।
नेक्स्ट, पैरेलल ब्लॉक्स बनता है स्टील से। अगर भी ब्लॉक के बारे में बात करेंगे तो ए ग्रेड जो होता है वो बनता है हाई क्वालिटी स्टील से बनता है, और जो बी ग्रेड होता है वो बनता है क्लोजली ग्रेड कास्ट आयरन, ठीक है। जो फोर्ज होता है, फोर्ज बनता है रिफ्रैक्टरी, फोर्ज का जो वॉल्स होता है वो बनता है रिफ्रैक्टरी material से। अगर एनविल के बारे में बात करेंगे, जो फोर्जिंग करने के टाइम जो एनविल होता है वो बनता है heavy block of cast steel से बनता है, कास्ट स्टील के हैवी ब्लॉक। अगर स्वेज ब्लॉक का बात करेंगे, जहाँ पे कोई भी शेप में अगर बदल सकते हैं कोई भी मेटल को, वो वाला बनता है लेबल कास्ट आयरन से। सेट हैमर, जो सेट हैमर होता है जिसमें 0.8% का कार्बन रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिवेट, रिवेट बनता है mild steel, aluminium, yellow brass से। मैलेट जो होता है, मैलेट बनता है वुड, जो लकड़ी से बनता है मैलेट। जो soft hammer, raw hide hammer होता है वो बनता है कॉपर और लीड से। जो क्रेन हुक्स जो होता है, क्रेन हुक्स बनता है wrought iron. Most important question, crane hook किस मेटल से बनता है, एग्जाम में पूछता है। स्प्रिंग, स्प्रिंग बनता है सिलिकॉन एंड मैंगनीज स्टील से। टेम्पलेट जो होता है, टेम्पलेट बनता है माइल्ड स्टील से। Most important question. Tool maker buttons बनता है हार्डन स्टील से। पावर हैक्सो ब्लेड जो बनता है वो होता है हाई स्पीड स्टील से। अगर ग्राइंडिंग व्हील का बात करेंगे तो ग्राइंडिंग व्हील बनता है एब्रेसिव से, नहीं तो सैंड से, ठीक है। अगर रेलवे लाइन के बारे में बात करेंगे तो रेलवे लाइन बनता है मैंगनीज स्टील से। जो रबर होस पाइप होता है वेल्डिंग का, वेल्डिंग करने के टाइम जो हम लोग रबर होस पाइप यूज़ करते हैं वो बनता है strong canvas rubber having good flexibility. इसमें, इसके अंदर गुड फ्लेक्सिबिलिटी रहना चाहिए, वो स्ट्रॉन्ग कैनवास रबर से बनता है। जो वेल्डिंग ब्लो पाइप का नोजल होता है वो बनता है कॉपर से। स्क्रू पिच गेज जो होता है, स्क्रू पिच गेज बनता है थिन स्प्रिंग स्टील सेट से बनता है, ठीक है। डाई बनता है हाई कार्बन स्टील से। जो रिमर होता है, रिमर बनता है हाई स्पीड स्टील से। Gauges, most important question, gauge से एक क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा गया है। Gauges is made up of gauge alloy steel से बनता है। गेज का वेयर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी बनाने के लिए हम लोगों को केस हार्डनिंग करना पड़ता। गियर्स बनता है cast iron, cast steel, non ferrous metal, plastic, fibre material से। बेल्ट जो जो होता है, जो हम लोग ट्रांसमिशन मोशन करते हैं ना, बेल्ट ड्राइव, तो बेल्ट बनता है लेदर से बनता है, कॉटन, रबर, सिंथेटिक material से बनता है। स्पिरिट लेवल का अगर बात करेंगे, एक कार्ब ग्लास ट्यूब से बनता है, ठीक है, जिसको बोलता है वायल।
नेक्स्ट यूनिवर्सल स्क्राइबिंग ब्लॉक, जो स्क्राइबिंग ब्लॉक होता है यूनिवर्सल में क्या होता है, एक फाइन एडजस्टिंग स्क्रू रहता है और एक इसका जो डाउन पोर्शन होता है वो वी शेप होता है, ठीक है, क्योंकि राउंड जॉब का ऊपर भी हम इसको बैठा के इसका जो डाउन पोर्शन होता है वो वी शेप होता है, क्योंकि ये राउंड जॉब का ऊपर बैठा के भी हम लोग डायमेंशन ले सकते हैं, मार्किंग कर सकते हैं इससे, इसका मदद से, ठीक है। नेक्स्ट लेथ मशीन का बहुत सारा पार्ट होता है, जैसे बेड, बेड बनता है कास्ट आयरन से। जो बॉडी ऑफ टेल स्टॉक जो होता है, बॉडी ऑफ टेल स्टॉक बनता है कास्ट आयरन से। लेथ का जो सेंटर होता है, live centre, dead centre, revolving centre, pipe centre, तो जो लेथ सेंटर होता है वो बनता है हाई कार्बन स्टील से। इसका जो फेस प्लेट होता है लेथ मशीन में, जो इरेगुलर जब वर्क पीस हम लोग को, उम, टर्निंग करना पड़ता है तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं, फेस प्लेट, ठीक है। मैंड्रेल जो होता है, जो हॉलो जॉब के अंदर हम लोग डालते हैं, तो मैंड्रेल बनता है हाई कार्बन स्टील से। Pads of steady rest, steady rest का जो पैड होता है, उम, वो बनता है फॉस्फोरस ब्रोंज और ब्रास से। लीड स्क्रू जो होता है जिसमें एक्मे थ्रेड रहता है वो बनता है का-, कार्बन स्टील से, ठीक है। तो नार्लिंग टूल होल्डर, नार्लिंग हम लोग जानते हैं कि फॉर्मिंग ऑपरेशन होता है, नार्लिंग टूल यूज़ होता है। तो नार्लिंग टूल होल्डर का अगर बात करेंगे, इसका सैंक होता है, सैंक पोजिशन बनता है हीट ट्रीटेड स्टील से बनता है, ठीक है। और इसका जो राउंड राउंड जो नाल होता है, जिसको नाल बोलता है, नाल्स बनता है हार्ड एंड टूल स्टील से, मतलब टूल स्टील से बनता है। और इसका जो अंदर पिन रहता है जिसका द्वारा नाल्स नार्लिंग टूल होल्डर में फिक्स होता है, तो पिन बनता है हार्ड एंड स्टील से, ठीक है। तो इसका स्पेलिंग थोड़ा रॉन्ग होगा, हार्ड एंड का, उम, एच या डी होता है, तो डी मिसिंग हो गया, sorry. Slip gauge, slip gauge बनता है high grade steel with low thermal expansion, high grade steel से बनता है। लैप्स जो होता है, लैपिंग प्लेट जो होता है, तो लैप्स बनता है क्लोजली ग्रेड कास्ट आयरन से बनता है, कॉपर से बनता है, ब्रास लीड से बनता है, ठीक है। जो head of soldering iron, soldering iron का जो हेड होता है वो बनता है कॉपर से, क्योंकि गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है कॉपर। जो वियरिंग होता है, वियरिंग बनता है gun metal, brass, bronze, copper based alloy से बनता है वियरिंग। जो जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, ये भी एग्जाम में बहुत बार आया है कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन सा मेटल से बनता है, तो बेल ब्रोंज से बनता है। नेक्स्ट, एरोप्लेन किस मेटल से बनता है? एरोप्लेन बनता है सीट मेटल से, नहीं तो ड्यूरालुमिन से। Electrical जो जो वायर्स होता है वो बनता है कॉपर से, एल्यूमिनियम से। जो वायर्स का जो जो वॉच का जो पार्ट्स होता है ना, घड़ी का जो पार्ट्स होता है वो बनता है क्रोमियम स्टील से। वाल्व का जो फिलामेंट होता है वो बनता है टंगस्टन से। जो जीआई पाइप होता है, जीआई पाइप बनता है रॉट आयरन नहीं तो गैल्वानाइज आयरन से। ड्रिल जिग बुश होता है टूल स्टील से। सेविंग जो ब्लेड होता है, हम लोग जो सेविंग करते हैं तो सेविंग ब्लेड बनता है स्टेनलेस स्टील से, आप लोग जानते हैं, देखा भी है बहुत बार। इमिटेशन जो जो ज्वेलरी है आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर एग्जाम में आए कि नहीं आए कोई मैटर नहीं करता, आप लोगों को जानना चाहिए। इमिटेशन हम लोगों को जो ज्वेलरी यूज़ करते हैं किस मेटल से बनता है, एल्यूमिनियम ब्रोंज से बनता है, ठीक है। तो ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ भी सकता। तो पावर जो हेक्सो ब्लेड होता है high speed steel with fully hardened, ये मैं पहले भी डिस्कस कर दिया है, ये तो मैं पहले भी डिस्कस कर दिया हूँ। Mostly common cutting tool, most important question, कभी कभी ऐसे भी दे देते हो। मोस्टली जो कटिंग जो टूल होता है वो किस मेटल से बनता है, तो बनता है हाई स्पीड स्टील से। तो आप लोग देख सकते हैं, पहले मैं बता दिया था कि 80 का आसपास क्वेश्चन है, तो 78 टोटल क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोग भी देख लिया कि एक वीडियो में इतना कम टाइम में कितना सारा पॉइंट मैं क्लियर किया हूँ। तो, तो जो जो स्टूडेंट मेरा वीडियो डेली देखता है तो उन स्टूडेंट जानता है कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूँ। क्लास बहुत ही कम लेता हूँ, लेकिन जब भी क्लास लेता हूँ एक वीडियो में जितना ज़्यादा हो सके पॉइंट देने का कोशिश करता हूँ। ऐसा वीडियो आप लोग देख सकते हैं, कहीं नहीं मिलेगा कि एक पीडीएफ के अंदर इतना सारा पॉइंट मिल गया है। ये आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप लोग प्लीज़ एग्ज़ाम का अभी तो पहले पढ़ के रखें, लिखने के बाद तो पहले आप लोग पढ़ लेना, और ये इसको आप लोग कभी-कभी बीच-बीच में रिवाइज देना, और एग्ज़ाम का टाइम इसको याद करके ज़रूर जाना, इधर से क्वेश्चंस आएगा, ठीक है। तो आज का जो जो वीडियो मेरा देखा है, वीडियो अच्छा लगा तो like comment share and subscribe कर, करना ज़रूर, क्योंकि इससे भी अच्छा अच्छा वीडियो कम टाइम में बहुत सारा टॉपिक मैं आप लोगों का क्लियर कर दूंगा, ठीक है। अगर कोई भी डाउट हो तो ये मोबाइल नंबर मेरा दिया है, आप लोग देख सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। और all types of classes PDFs are available है, ठीक है। तो मेरा नाम सुभजीत ठाकुर आप लोग जानते हैं। Thanks for watching this video and good bye.